हेलो गाइज, आज अपन देखने वाले हैं थीम्स ऑफ health. तो डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग कौन-कौन सी health के रिगार्डिंग थीम्स दी गई, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो सबसे पहले अगर अपन बात करें 2013 से, सन 2013 से अगर बात करें, ईयर 2013 में कौन सी डब्ल्यू एच ओ थीम दी गई, हाई ब्लड प्रेशर के रिगार्डिंग थीम दी गई। ये थीम क्यों दी जाती है, इसका पर्पज क्या होता है कि इस ईयर के अंदर अपने को किस चीज़ पर ज़्यादा फोकस करना है। ओके, तो हाई ब्लड प्रेशर के ऊपर ज़्यादा फोकस किया गया 2013 में। नेक्स्ट जो थीम है 2014 की जो थीम है वो वेक्टर बोर्न डिजीज के ऊपर है। 2015 की थीम फूड सेफ्टी है। नेक्स्ट 2016 की जो थीम है वो है बीट डायबिटीज, डायबिटीज के आधार पर दी गई। 2017 की बात करें तो डिप्रेशन लेट्स टॉक, डिप्रेशन के बारे में बात करनी है। 2018 की जो थीम है वो है universal health coverage everyone everywhere. देखिएगा 2018 और 2019 जो है उसके अंदर लगभग सेम सी के health थीम दी गई। 2019 में health for all everyone everywhere के नाम से जो थीम दी गई। 2020 की बात करें, अब यहाँ पर देखिएगा जो इंपॉर्टेंट है अपने लगभग 2-3-4 साल की पुरानी थीम्स यहाँ पर पूछी जा सकती है, तो इसलिए 2020 की जो है वो सपोर्ट नर्सेज एंड मिडवाइफ्स, क्योंकि इस टाइम पर क्या था, कोविड नाइन्टीन की वजह से 2020 को जो थीम दी डब्ल्यू एच ओ ने वो क्या दी, support nurses and midwives. Nurses को और मिडवाइफ्स को सपोर्ट करने के पर्पज से 2020 की थीम बनाई गई। 2021 के अंदर building a fairer and healthier world का निर्माण अपने को करना है, बिल्कुल फेयर होना चाहिए और बिल्कुल हेल्दियर वर्ल्ड का निर्माण अपने को करना है। 2022 की करंट जो थीम है वो है अपनी ओवर प्लेनेट ओवर health. तो गाइज ये थी अपनी डब्ल्यू एच ओ के द्वारा दी गई health थीम। आई होप आपको समझ में आया होगा और ऐसे ही शॉर्ट वीडियोस और इंटरेस्टिंग टॉपिक से जुड़ने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को Subscribe करें। Thank you.